सौमित मेरे सहयोगी मेरे को बता रहे हैं और आपको भी बताएँगे कि नतीजे कैसे हैं। सौमित, गुड आफ्टरनून, बताइए नतीजे कैसे आ रहे हैं।
एनालिस्ट एस्टिमेट्स के हिसाब से रिलायंस इंडस्ट्रीज के नंबर थर्ड क्वार्टर में अच्छे आने की एक्सपेक्टेशंस है। अगर आप देखेंगे compare to last quarter the company का रेवेन्यू करीब 8 परसेंट से ऊपर हो सकता है, एबिटा 10 परसेंट से ग्रो कर सकता है, मार्जिन करीब 15.8 परसेंट पे आ सकता है और नेट प्रॉफिट करीब 15 परसेंट से ग्रो कर सकता है। अब रिलायंस इंडस्ट्रीज के जो दो की डिवीजन रहेंगे जो ग्रोथ लीड करेंगे रिलायंस इंडस्ट्रीज के लिए, वो रहेंगे रिटेल और रिफाइनिंग। रिटेल में एनालिस्ट एक्सपेक्ट कर रहे हैं एबिटा का ग्रोथ करीब ट्वेंटी वन परसेंट होने का, क्योंकि जो फेस्टिव सीजन था उसमें एक स्ट्रॉन्ग डिमांड देखने को मिली। उसके अलावा कोविड रिलेटेड रेस्ट्रिक्शंस कम थे, स्टोर एडिशन काफ़ी रोबस्ट था और कंपनी का जो न्यू कॉमर्स बिजनेस है जियो मार्ट, उसमें भी अच्छा खासा ट्रैक्शन देखने को मिला। उसके अलावा जो ओ टू सी सेगमेंट है, ऑयल टू केमिकल सेगमेंट, उसमें एनालिस्ट एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि एबिटा ग्रोथ करीब, अ, तेरह परसेंट की आ सकती है और ओ टू सी सेगमेंट में जो रिफाइनिंग डिवीजन है वो आउट परफॉर्म कर सकता है। और रिफाइनिंग डिवीजन आउट परफॉर्म करने के पीछे का कारण ये होगा कि Singapore gross refining margin third quarter में ऊपर की तरफ था और इसी कारण रिफाइनिंग बिजनेस जो है वो आउट परफॉर्म करेगा। अब अगर पेट्रोकेमिकल डिवीजन देखेंगे तो उसका परफॉर्मेंस करीब फ्लैटिश टाइप होगा कंपेयर टू लास्ट क्वार्टर और इसके पीछे का कारण यह है कि जो रॉ मटेरियल कॉस्ट था वो थर्ड क्वार्टर में ऊपर था। अब जो पेट्रोकेमिकल डिवीजन है इसके लिए जो रॉ मटेरियल है वो है गैस, और गैस प्राइसेस ऊपर होने के कारण कंपनी का जो गैस एक्सप्लोरेशन बिजनेस है उसको बेनिफिट हो सकता है और एनालिस्ट एक्सपेक्ट कर रहे हैं गैस एक्सप्लोरेशन बिजनेस का एबिटा करीब 71% से ऊपर हो सकता है। अब अगर हम टेलीकॉम बिजनेस देखें रिलायंस इंडस्ट्रीज का तो उसमें एक stable set of numbers expected है एनालिस्ट को। रेवेन्यू, एबिटा, नेट प्रॉफिट करीब फोर टू फाइव परसेंट से ग्रो कर सकता है और इसके पीछे का कारण होगा कंपनी का हायर आरपू और सब्सक्राइबर ग्रोथ। हायर आरपू हो सकता है क्योंकि कंपनी ने दिसंबर में टैरिफ हाइक लिया था और सब्सक्राइबर ग्रोथ देखना जरूर इंपॉर्टेंट होगा क्योंकि अगर आपको याद होगा तो सेकेंड क्वार्टर में कंपनी ने पहली बार सब्सक्राइबर लॉस रिपोर्ट किया था। उसके अलावा की, की चीज़ें जो इंपॉर्टेंट रहेगी रिलायंस इंडस्ट्रीज के रिजल्ट में वो है मैनेजमेंट कमेंट्री कैसी रही है, क्योंकि अभी हम जो थर्ड वेव देख रहे हैं उसके कारण जो रिटेल फुटफॉल है उस पर क्या इंपैक्ट हुआ, हुआ, हुआ है उसका मैनेजमेंट कमेंट्री सुनना इंपॉर्टेंट रहेगा। उसके साथ कंपनी का जो प्रोग्रेस हुआ हो रहा है टुवर्ड्स, अ, वो न्यू, अ, एनर्जी बिजनेस वो जानना भी इंपॉर्टेंट रहेगा। कंपनी का जो नया फ़ोन लॉन्च किया था उन्होंने दिवाली में जो कि जियो फोन नेक्स्ट था, उसके लिए कैसा रिस्पॉन्स मिला है वो जानना इंपॉर्टेंट रहेगा। और आखिर में, अ, कंज्यूमर बिहेवियर कैसा रहा है जब से कंपनी ने टैरिफ हाइक लिया है दिसंबर में, ये जानना भी ज़रूर इंपॉर्टेंट होगा।
तो यहाँ पे सौमित आपको सीधे सीधे नंबर्स बताते हुए कि ये नंबर इस तरह के रहेंगे।